हमें इस संख्या को शब्दों में लिखना है और मैं इसे बोलकर नहीं बताऊंगा, नहीं तो आपको उत्तर पता चल जाएगा। ये छह तीन दशमलव एक पाँच है और हमें इसे शब्दों में लिखना है। दशमलव के बाईं ओर की संख्या को पढ़ना आसान है। मैं इसे अलग रंग से लिख देता हूं। यहाँ एक छह है और एक तीन है। मैं सभी अंकों को अलग रंग से लिख देता हूं और उसके बाद यहाँ दशमलव बिंदु है और फिर एक एक और एक पांच है। इसे शब्दों में लिखने का एक सामान्य तरीका है, लेकिन हम यहाँ अलग-अलग तरीकों के बारे में बात करेंगे। हमें पता है कि दशमलव बिंदु के बाईं ओर की संख्या को किस तरह लिखना है। ये काफी आसान है। ये तिरसठ है, इसे लिख लेते हैं। ये तिरसठ है और यहाँ दशमलव बिंदु यानी कि डेसिमल की जगह हम और लिखेंगे। अब हम दाईं ओर की संख्या को दो तरीकों से लिख सकते हैं। हम इसे एक दशांश यानी कि वन टेंथ और पांच शतांश यानी कि फाइव हंड्रेड्स कह सकते हैं, या फिर हम इसे पंद्रह शतांश भी कह सकते हैं। एक दशांश दस शतांश के समान है, इसलिए एक दशांश और पांच शतांश पंद्रह शतांश के समान है, इसलिए हम इसे तिरसठ और पंद्रह शतांश लिख सकते हैं इस तरह से। लेकिन मैं इसे एक दशांश और पांच शतांश क्यों नहीं कह रहा हूं? क्योंकि ऐसा कहने पर किसी और के लिए संख्या को समझना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। हम इसे तिरसठ और एक दशांश और पांच शतांश भी कह सकते हैं। तिरसठ और एक दशांश और पांच शतांश का मतलब समझना ज्यादातर लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप पंद्रह शतांश कहेंगे तो लोग इसका मतलब तुरंत समझ जाएंगे। ये एक एक बटा दस को प्रदर्शित करता है और ये पांच पांच बटा सौ को प्रदर्शित करता है। लेकिन अगर आपको एक बटा दस और पांच बटा सौ को जोड़ना हो तो आप इन्हें कैसे जोड़ेंगे? इसके लिए हम इन दोनों का समान हर यानी कि कॉमन डिनोमिनेटर पता होना चाहिए। सौ, दस और सौ दोनों से विभाजित होता है, इसलिए हम अंश यानी कि न्यूमरेटर और हर यानी कि डिनोमिनेटर को दस से विभाजित कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा दस बटा सौ। एक बटा दस, दस बटा सौ के ही समान है, इसलिए दस बटा सौ जमा पांच बटा सौ को जोड़ने पर यह हो जाएगा पंद्रह बटा सौ। और इसलिए हम इस संख्या को तिरसठ और पंद्रह शतांश कह रहे हैं।